जब मतादी दोस्तों मातारानी आपड किरपा बना के रखे आज मैं बताने वाली हूँ कि कन्या पूजन नौडातरा का हम ब्रत जब करते हैं तो कन्या पूजन जरूर करना चाहिए फ्रेंड्स बहुत सारे लोग इसके confusion में होते हैं कि कन्या पूजन कब कब कड़े हर चीज हम इस वीडियो में बताएंगे क्योंकि कन्या पूजन आप जब करते हैं तो विसेस धन बढ़ता है धन का लाव आपको मिलता है साथ ही मातारानी का विसेस किरपा प्राप्त होता है तो जब भी नौरात्रा का बत करते हैं तो आपका नौ कन्या का पूजन जरूर करना चाहिए कभी भी नौ कन्या का पूजा करना ना भूलें सबसे पहले हमें बताना चाहते हैं फ्रेंड्स की नौ कन्या का पूजन आप नौ रात्रा का नौ दिन में हर दिन आप कर सकते हैं आपके आसपास में एक दो जितना भी लड़की मिलती है छोटी दस साल से छोटी उम्र का लड़की को लेना है उनको ही चरंद हो करके पैरद हो करके सब कुछ चढ़ाइए पूजा किजिए उनको कुछ खिलाइए उससे जितना वो लड़की आपके घड में हाथ धूलाई करती है उतना ज़्यदा आपका धन बरता है तो हर दिन आप 9 कन्या के पूजन कर सकते हैं और के साथ ही सब्सक्राइब करना चाहिए चलिए उसके लिए मैं क्या-क्या समानी कठा करती हूँ 9 कन्या के पूजन के लिए आपको सबसे पहले लॉंग लिलाइची एक जगा रख लेना है उसके साथ ही रोली, अक्षत, टीका उनको लगाने के लिए उनको पूजा करने के लिए ये सभी एक जगा आपको रख लेना है उसके साथ ही आप देख रहा है 9 पूजन हमने लिया है, 9 कन्या पूजन जब हम कड़ेंगे तो उनके लिए हम खुईचा सबसे पहले फ्रेंड्स रेडी कर लिये हैं नौ जगर हमने चावल लिया है, 9 पूली थीन में हमने चावल लिया है, दो एस्ट्रा भी है, मातारानी के लिए गहर के लिए है घर में मातारानी को खुशा बढ़ेंगे, एक मंदिर में खुशा बढ़ेंगे सभी में हमने सबसे पहले कच्छा अरवा जो चावल वो होता है वही हमने डाला है कच्छा चावल ही डालना चाहिए इसके बाद सभी में सभी पोलीथीन में दो-दो हल्दी का हमने गाठ रख दिया है उसके बाद सभी पोलीथीन में हमने दो-दो जुरवा घास होता है ला वह भी डाल दी है उसके बाद आपको 11-11 रुपया आपको रखना सरधा के नुसार आप जादा भी रख सकते हैं यहाँ पड़े दो जो मातारानी का खुशा भरने के लिए जो हम त्यार की हैं उसमें हम नौ हल्दी का गाठ रख रहे हैं मंदिर वाला में भी नौ हल्दी का गाठ रखेंगे मंदिर में हम जो ले जाएंगे उसमें नौ सोपाडी भी रखेंगे नौ पान के पत्ता भी रखेंगे उसमें पैसा भी मंदिर वाला में हम बढ़ा देते हैं नौकन्यावला में हमें एक जैसा ही नौकन्या को देंगे जो भी चीज डाल देंगे क्योंकि छोटी लड़की ऐसा होता है कि कि किसी लड़की का उहाँ पर दिल न दुखे क्योंकि मातारानी माता दुरुगा का रूप में ही हम पूजा कड़ा है उनके प्रसंता से ही हमारा धन बढ़ेगा हमारा घर में खुसियां आएगा तो कोई भी मातारानी दुखी होके न जाए जो भी चीज वहाँ छोटे बच्चे होते हैं कभी तो सब को एक जैसा एक ब्रावर देना है जो भी चीज हम करेंगे एक ब्रावर करेंगे इसलिए हम सब में पैसा एक जैसा डाले हैं तो इस तरह से आप तयारी करके चावल जो है यह सब पोटली बना करके बांद करके आप एक दिन पहले सब तयारी करके रख दीजेगा तो नो कन्या के पूजन हम चीज़तीन करते हैं उस तिन विशेस काम नहीं होता है एक दिन पहले हैं सब कुछ करके रेडी करके रख करने में यह साक्षात दुर्गा के ही रूप में रहती है तो चलिए अब पूजन हम सुरू कैसे करते हैं फ्रेंड्स सबसे पहले उनको पैर धोना है एक थाली हमने लिया है उसमें पानी रग दिये पैर का पूजन करने के बाद सीर में इनको रोली चंदन फूल अच्छत सब देना है इसके बाद इनको पसंद का तीका हम सभी कन्या को लगा रहे हैं पैर धोएंगे तो सभी कन्या के पैर में हम हावर लगाते हैं नेल पेंट लगाते हैं कितना खुस हो के जाए यह सब चीज का ध्यान देना है च्छटी-च्छटी कन्या को सबसे पहले आप पैर फूल रडाएंगे सबसे पहले हमने पैर में लगा ली उसके बाद इनका सीड में लगाते हैं टीका सभी को पसंद का टीका गर्दन में माला आप जो जो इनका पसंद का गिफ्ट सब को दीजिए चुडियां दीजिए सभी के हाथ मेहदी लगा दीजिए ताकि लड़की अग खान के रखा था सभी को कोईचा पहले देती है उसके बाद सभी लड़की को मैं खाना खिलाई खाना में आप उनके पसंद का हलुआ खीर उसके बाद चना छोला इस तरह से बनाते हैं नो कन्या जब हम खिला रहे हैं फ्रेंड से एक चीज़ का और ध्यान देना है वहरो भ ली हैं लास्ट में आप उनका पसंद का गिफ्ट बहुत सारा चीज़ दे सकते हैं मैंने चोटा सरो माल नखी काम पी कल अलहा कुछ भी दे सकते हैं इनका और भी अच्छा चीज गिफ्ट इनको कर सकते हैं फल मैंने एक एक केला दी आप चाहे तो फल में से ओ संत्रा आप जितना ज्यादा चाहे तो इनको दे सकते हैं जितना ज्यादा एक खुस हो के लड़किया जाएंगी उतना ज्यादा पर माता दुरका रानी का किरपा बनेगा इस तरह से नौकन्या का पूजन आप करेंगे तो आप भी देखेगा आपका घर और जिन्दी में चार चान लग जाएगा इस तरह से माता रानी को जरूर खुस करें नौकन्या के पूजन इस तरह जरूर करें लास्ट में आपको माता पटक करके सभी को परनाम करके और अस तक हम खुद खाना नहीं खाएंगे, ब्रत हम तक तक नहीं तोड़ेंगे, पूर्ण फल आपको तभी मिलेगा, इस तरह से आपने फ्रेंड से देख लिया कि नो, कन्या पुजन से धन का हानी रुख जाता है, आपके घर में भी तरक्की होने लगता है, इस तरह से कन्या का व कि दाये जरूर करें।